मैंने आज से पहले इस देश को इस तरीके से लाशों के ठीर में बदलते दोते हैं इंसानियत पर जो यह हमला हुआ है उसकी सूरत आज नहीं तो कल बदलेगी बदलनी चाहिए मैंने आज से पहले इस देश को इस तरीके से लाशों के ठीर में बदलते दोते हैं हम इतने असाहय कभी नहीं थे एक देश के तौर पर इंसान के तौर पर यह मुक्रसी के तौर पर हम पूरी तरीके से निकम में रस्ट और बर्बर सावित हो चुए हमें से हरेक आदमी अपनी नसरों में किरा हुआ है हम सब किसी अद्रिश्य शक्ति की मदद के उम्मीद में हैं ऐसा लगता है जैसे यहां कोई सरकार नहीं है यहां कोई प्रधान मंत्रे नहीं है यहां कोई विवस्था नहीं है यहां कोई अफसर साही नहीं है और सब को अपने अपने हाल पर छोड़ दिया गया है मैंने इससे पहले पिछले 40-45 साल में डॉक्टरों को बिलख बिलख कर रोते हुए नहीं दिखा है आप किसी भी डॉक्टर से बात कीजिए वो कहते हमको मेडिकल प्रोफेशन से चिड़ हो गई है हम इस तिन के लिए तो इस पेशे में नहीं आये थे औक्सिजन के बिना अपने पेशेंट को तडब तडब कर मरना डॉक्टरों की नीन दुड़ा दे रहा है और आप यकीन मानिये मुझे ऐसा लगता है कि आज से साल भर बाद हमारे डॉक्टर बहुत सारी मानसिक पीमारियों से लड़ रहे होंगे जो मौटें वो देख रहे हैं और जितने असहाय वो महसूस कर रहे हैं इसके बाद जिस ट्रॉमा में वो जाएंगे उसका अंदाजा हमको और आपको नहीं है इस देश को नर्क बना दिया गया है इस देश को दोज़क बना दिया गया है और हम सब को इतना बेचारा बना कर छोड़ दिया गया है जिसे हमारी कोई हमियत नहीं खैर वो वक्त शायद गुजर जाएगा और जब ये गुजरा हुबा वक्त हमारे सामने आएगा तो मुझे नहीं मालूम मैं रहूँगा नहीं रहूँगा मुझे नहीं मालूम डॉक्टर मनीश रहेंगे नहीं रहेंगे डॉक्टर सोनू रहेंगे नहीं रहेंगे लेकिन जो लोग भी रहेंगे वो सोचेंगे कि इस तुनिया को और बैतर होना चाहिए वो सोचेंगे कि हमको हमारी आने वाली नसलों के लिए मंदिर और मस्चिद के जगड़ों से उपर उठना चाहिए वो सोचेंगे और सोचना चाहिए कि इस देश को मंदिरों, मजारों, मिनारों की जरूरत नहीं है हमको सोचना चाहिए स्टेश को अच्छे अस्पतालों की जरूरत है स्टेश को अच्छे स्खूलों की शरूरत, स्टेश को अच्छे मेडिकल कॉलेजिस की शरूरत, अच्छे डॉक्टर पैरा मेडिक स्टाफ की शरूरत, दवाईयों की शरूरत, विस्थरों और वेंटिलेटर की शरूरत, ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि स्टेश के हर मंदिर की तब दिया जाए। ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश में कोई मंदिल तब तक नहीं उठेगा जब तक उसके साथ तरका सपधाल नहीं बनाया जाएगा। उसके साथ कोई स्कूल अटैच्छ नहीं होगा। हमको सोचना पड़ेगा। हुआ